अगर आपका मन हो कि आप बहुत ही सक्सेसफुल और फेमस लोगों से मिलो, लेकिन आपके पास उन तक पहुँचने के, ट्रैवल करने के पैसे ना हो, तो क्या आप अपना सपना सच करने के लिए एक गेम शो में जाकर पैसे जीतने की कोशिश करोगे? और पैसा तो सिर्फ एक चीज है, क्या आप इतने लंबे सफर पर मोटिवेटेड रह सकोगे? ये है कुछ ऐसे सवाल जिनके जवाब पर बेस्ड है हमारी आज की किताब। दोस्तों, मैं हूं Nidhi, welcome back to the channel. और आज के एपिसोड में मैं आपके लिए लेकर आई हूं author Alex Banayan की वो किताब जिसे लिखने में उन्हें सात साल लग गए। किताब का नाम है the third door, the wild quest to uncover how the world's most successful people launch their careers. ये किताब एलेक्स ने कॉलेज में लिखनी शुरू की थी जब उनके सर पर इम्पॉसिबल टू कनेक्ट लगने वाली पर्सनैलिटीज और सक्सेसफुल लोगों के इंटरव्यू लेने का भूत सवार था। People like Warren Buffett, Lady Gaga, Pitbull and many more. और एलेक्स ने ये कर दिखाया। तो चलिए देखते हैं ऐसा क्या लिखा है इन दिस किताब जो बनाता है इसे खास। ये किताब the third door is compilation of author's journey and key lessons learned, and I am here to discuss with you some of those key takeaways. पहला है the night club analogy. जिंदगी एक नाइट क्लब जैसी है जिसमें एंट्री के तीन डोर्स यानी कि तीन दरवाजे हैं। पहला डोर है मेन डोर, जिसमें जनता लाइन लगाकर खड़ी रहती है, लाइफ में conventional path to success follow करती है। फर्स्ट डोर एंट्री वाले लोग सोचते हैं कि अगर आप जमकर पढ़ाई करो, मेहनत करो तो आप एक अच्छी लाइफ पा सकते हो। So the conventional path to success. दूसरा डोर है बैक डोर, जिससे सेलिब्रिटीज और वीआईपीज उस नाइट क्लब में घुसते हैं। So second door basically is an indicative of privileged people जिनके पास पैसे हैं, convenience है, contacts है। So that's their route to success. लेकिन उन बचे हुए लोगों का क्या जो नाइट क्लब में जाना तो चाहते हैं लेकिन वो फर्स्ट डोर की भीड़ में खोना नहीं चाहते और सेकेंड डोर एंट्री privilege उनके पास है नहीं। यहां कॉन्सेप्ट आता है थर्ड डोर का, एक ऐसा अनऑर्थोडॉक्स रास्ता जो आपको आपकी मंजिल तक लेकर जाए, लेकिन वो रास्ता हमें खुद बनाना पड़ता है। सक्सेस के लिए कन्वेंशनल रूल्स फॉलो ना करके अनकन्वेंशनल रास्तों पर चलना पड़ता है। जैसे कि एलेक्स को सेलिब्रिटीज का इंटरव्यू लेना था, उनके पास पैसे नहीं थे तो वो एक गेम शो में पहुंच गए, शो जीता, वहां से पैसे इकट्ठा किए और फिर अपना सफर शुरू किया। So that's the third door. दूसरी एनालॉजी है fair deals today for more deals tomorrow. और मुझे ये थिंकिंग बहुत पसंद आई because it is about choosing long term opportunities over short term profits. आज एक ऐसी फेयर डील करना जो आपके लिए आगे के रास्ते खोल दे is much better than a highly profitable deal today जो आगे आपको कहीं ना लेकर जाए। और शायद हम सभी जिंदगी में एक ना एक बार ऐसी सिचुएशन में आते ही हैं जहां earning big upfront over a long term gain एक ज़्यादा लुक्रेटिव ऑफर लगता है। मेरे लिए बहुत सारी पार्टनरशिप्स और बिजनेस डील्स इसलिए मटेरियलाइज नहीं हुई क्योंकि मैंने उन डील्स में शॉर्ट टर्म प्रॉफिट पर फोकस किया और लॉन्ग टर्म गेन पर ध्यान ही नहीं दिया। तो आज के शॉर्ट टर्म गेन्स की बजाय लॉन्ग टर्म अपॉर्चुनिटीज और रिलेशनशिप्स पर ध्यान दो जो आपको एक लंबे सफर के लिए तैयार करें और दूर तक आपका साथ दें।
तीसरी एनालॉजी है be an intern for life और ये लेसन एलेक्स ने पिटबुल से सीखा है। लाइफ को ऐसे ट्रीट करना चाहिए जैसे कि आप एक लाइफ लॉन्ग इंटर्न हैं, पूरी जिंदगी सीखने के इच्छुक। अब बहुत से लोग इस माइंडसेट में फंस जाते हैं कि अगर उनके पास एक्स नंबर ऑफ ईयर्स का एक्सपीरियंस है या वो किसी फील्ड में बहुत ज़्यादा उनके पास एक्सपर्टीज और एक्सपीरियंस है तो वो लोग सीखना बंद कर देते हैं। लेकिन आप चाहे लाइफ की किसी भी सिचुएशन में हो, प्रोफेशन में हो, बिजनेस में हो, आपको ज़िंदगी में एक इंटर्न बन के रहना चाहिए। मतलब आपके दिमाग में हमेशा कुछ नया सीखने की क्यूरियोसिटी होनी ही चाहिए। सवाल पूछो, कुछ नया सीखो अपने काम के बारे में, अपनी इंडस्ट्री के बारे में, कंपटीशन के बारे में। So be a life long intern. अगला लेसन है विजडम ऑफ ग्रेट्स। किताब में एक कोट है, gather the wisdom of the greats so that their hindsight will be our generation's foresight. Alex ने बहुत से ग्रेट लोगों को इंटरव्यू किया from music industry, business industry, इस उम्मीद में कि उनकी नॉलेज से हम अपने आने वाली जनरेशन को इंस्पायर कर सकें, उन्हें सक्सेसफुल बनने में हेल्प कर सकें। Basically so that we can learn from the wisdom of the greats. ज़रूरी नहीं है कि हम हर रोज़ कुआँ खोद कर पानी पिएं, ज़रूरी नहीं है कि हर सबक ट्रायल एंड एरर से ही सीखा जाए। जो लोग हमसे पहले बड़े काम कर कर गए हैं उनसे सीखना भी बहुत बड़ी चीज़ है यार। So use the wisdom of greats ताकि उनकी हाइंडसाइट यानी कि उनके पिछले कल की नॉलेज यूज करके हम अपनी फोरसाइट यानी कि अपने आने वाले कल की नॉलेज को बिल्ड कर सकें। जब हम ग्रेट लोगों के पास से सीख सकते हैं कि पेशेंस कितनी बड़ी और इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो उसे सीधा सीधा यूज करो ना यार लाइफ में। Why use my way और highway kind of approach? So you getting the essence here, right? पूरी किताब अमेजिंग टेक अवे से भरी हुई है, but the last analogy that I would love to share with you is connecting the dots. Steve Jobs का एक बहुत फेमस कोट है, you can not connect the dots looking forward, you can only connect them looking backwards. आपको ये फेथ रखना होगा कि आज जो भी हो रहा है वो आपको एक सुनहरे सफर की तरफ, समथिंग बेटर की तरफ लेकर जा रहा है। Many a times we feel lost in life, right? ऐसा लगता है कि हम कुछ डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, मन में रिजेक्शन का फियर आता है, फेलियर का डर लगता है। ऐसे में प्रॉब्लम ये नहीं होती कि हमारे पास एक क्लियर पाथ टू सक्सेस नहीं होता। प्रॉब्लम ये होती है कि सॉलिड पाथ होने के बाद भी things don't go the way we plan, right? तो जब हम आगे देखते हैं सफर धुंधला लगता है, obviously because we can not predict the future. लेकिन जब हम सफर में पीछे मुड़कर देखते हैं and when we try to connect the dots, तो अक्सर सवालों के जवाब मिल ही जाते हैं। स्टीव जॉब्स जब कॉलेज में थे तो उन्होंने एक कैलीग्राफी क्लास ज्वाइन करी। उस समय किसी को भनक भी नहीं थी कि आगे चलकर ये कैलीग्राफी क्लास एप्पल कंप्यूटर के फॉन्ट्स और टाइपोग्राफी में कितना बड़ा रोल प्ले करेंगे। तो कैलीग्राफी क्लास आगे चलकर मेरी लाइफ में कैसे यूज होगी, ये बात स्टीव जॉब्स को उस क्लास के समय पता नहीं थी। लेकिन कई साल बाद जब एप्पल कंप्यूटर्स में ये फॉन्ट्स डेवलप हुए और उन्होंने पीछे मुड़कर देखा कि इस सब की शुरुआत कहाँ से हुई थी, then he was able to connect the dots. कहने का मतलब है कि हर बार आगे देखने पर रास्ता क्लियरली दिखे ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन जब आप पीछे मुड़कर देखोगे तो समझ आएगा कि आप जहां हो वहां तक पहुंचने का कारण क्या था। The Third Door is an amazing read. One of my friends borrowed my copy of the book, वरना मैं आपको दिखाती। It's a thick book, लेकिन किताब का साइज देखकर हेजिटेट मत करना। किताब इतनी इंटरेस्टिंग और इंस्पायरिंग है कि एक बार आपने पढ़नी शुरू कर दी, then you will not be able to put it down. ये किताब ज्ञान पर नहीं, एक सफ़र पर बेस्ड है कि कैसे एलेक्स के मन में एक ख्याल आया, फिर उन्होंने क्या किया, रास्ते में कौन-कौन मिला, क्या-क्या सीखा, कौन से चैलेंजेस फेस किए। So that's the flow of the book. तो अगर आप सक्सेसफुल लोगों से कुछ नया सीखना चाहते हो, keeping the modern day perspective in life, तो इस किताब को जरूर पढ़िए। And to get your copy of the book please visit W W W dot Rajat book corner dot com. तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है कि आज की बुक समरी से आपने कुछ नया जरूर सीखा होगा। And now that you have learned it, you are going to go ahead and apply that learning in your life. अगर आपको ये एपिसोड पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो अपने उन सभी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए जिन्हें एक थर्ड डोर की जरूरत है। तो मिलते हैं अगले हफ्ते एक नई किताब के साथ। तब तक शॉर्ट टर्म प्रॉफिट से नजर हटाकर लॉन्ग टर्म अपॉर्चुनिटी और रिलेशनशिप्स पर ध्यान दीजिए और सपने देखना बिल्कुल मत छोड़िए।